Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ठंड का सीज़न आ गया है और मटर भी आना शुरू हो गई हैं। मटर की कई सारी डिशेस बनती हैं दोस्तों और मटर सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद भी होती है। तो हमने भी शुरुआत कर दी है और आज हम बना रहे हैं मटर वाला पोहा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सो पोहे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर ले रहे हैं तीन कप पोहे। तीन कप पोहे में लगभग छः से सात प्लेट आराम से बन जाता है दोस्तों। तो कितने लोगों के लिए आपको बनाना है उस हिसाब से आप क्वांटिटी ले लीजिए। तो तीन कप पोहे हमने ले लिए हैं। अब हमें करना क्या है कि हमें इस तरह से पानी डालना है और पोहे को अच्छे से धोना है। यही प्रोसेस हम रिपीट करेंगे लगभग तीन से चार बार। तो तीन चार बार पानी बदल कर आप पोहे को अच्छे से धो लीजिए। धोने से होगा क्या कि पोहे में जो भी कचरा होगा वो निकल जाएगा और पोहा आपका अच्छे से गल भी जाएगा। तो ये देखिए, इस तरह से पानी डाल के इस तरह से हाथों से अच्छे से घुमा दीजिए और पानी आप निकाल दीजिए। यही प्रोसेस हमें तीन से चार बार करनी है। पोहे को धोने के बाद आपको करना क्या है कि पोहे में एक्स्ट्रा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है दोस्तों। आपको इस बात का ध्यान रखना है, अगर आप एक्स्ट्रा पानी डालेंगे तो हो सकता है पोहे आपके जो हैं वो ज़्यादा गीले हो जाएं या हलवा बन जाए। इसलिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि पोहे में बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी नहीं डालना है। जिस पानी से हमने पोहे को धोया है वही पानी काफ़ी है गलने के लिए। तो लगभग 10 मिनट के लिए आप पोहे को इसी तरह से छोड़ दीजिए फूलने के लिए और मसाला तैयार कर लीजिए। तो चलिए हम भी मसाला तैयार कर लेते हैं। तो उसके लिए हमने कढ़ाई को गैस पर चढ़ा दिया है। कढ़ाई में हम तेल डालेंगे तो लगभग दो बड़े चम्मच तेल हमने इसमें डाल दिया है। जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाता है हम इसमें डालेंगे सौंफ, राई, जीरे। तो एक चम्मच सौंफ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ, साथ ही ऐड कर रही हूँ एक चम्मच राई, लगभग आधा चम्मच मैं इसमें जीरा ऐड कर रही हूँ। इन सभी को हमें हल्का सा भूनना है। जैसे ही हल्के से भुन जाते हैं हम इसमें ऐड करेंगे प्याज और हरी मिर्च। प्याज हरी मिर्च आपको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है। रफली चॉप्ड किए हुए प्याज हरी मिर्च मैंने इसमें डाली है। दो से तीन मीडियम साइज़ की प्याज हैं जिनको मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है। आप देख सकते हैं प्याज को आपको इसी तरह से फ्राई होने देना है लगभग दो से तीन मिनट के लिए। तो ढककर आप इसी तरह से प्याज को अच्छे से पका लीजिए। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, पोहा जो हमने भिगो कर रखा था वो हमारा फूलना शुरू हो गया है। आपको करना क्या है कि मसाला जब आप तैयार कर रहे हैं तो बीच में एक दो बार इस तरह चम्मच से आपको चला देना है, जिससे कि पोहे हैं जो आपके वो अच्छे से फूल जाएं। ये देखिए नीचे से आप बिल्कुल अच्छे से इस तरह से चम्मच से मिला दीजिए बीच-बीच में पोहे को।
उससे आपके जो पोहे हैं वो और भी ज़्यादा खिले खिले बनेंगे। तो ये देखिए प्याज भी हमारी हल्की ब्राउन होना शुरू हो गई है दोस्तों। बीच बीच में आप प्याज को अच्छे से स्टेयर करते रहिए। तो अब हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं मटर। तो मटर को हमने अच्छे से धो लिया है। लगभग आधा कप मटर हमने इसमें डाल दी है। तो मटर को भी हमें प्याज के साथ कुछ देर के लिए इसी तरह से पकाना है। तो ढककर आप लगभग दो से तीन मिनट के लिए मटर को और प्याज को अच्छे से पका लीजिए। तो लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं, मटर प्याज हमारी बढ़िया से फ्राई हो गई है। अब हम ऐड करेंगे मसाले। तो मसालों में सबसे पहले हम ऐड कर रहे हैं हल्दी। तो लगभग आधा चम्मच हमने हल्दी इसमें डाल दी है। साथ ही हम इसमें ऐड कर रहे हैं नमक स्वाद अनुसार। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं चीनी। तो लगभग दो चम्मच चीनी हमने इसमें डाल दी है। मीठा खाना अगर आप पसंद करते हैं तो ही चीनी आप ऐड करिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। तो मसालों को हम इसी तरह अच्छे से मिला लेंगे। अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। हम तीखा ज़्यादा नहीं खाते हैं, इसलिए हमने लाल मिर्च ऐड नहीं की है। तो पोहे जो हमने भिगो कर रखे थे वो बढ़िया से फूल गए हैं दोस्तों। सारे पोहे हम कढ़ाई में इस तरह से डाल देंगे और डालने के बाद हम पोहे को बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे मसालों के साथ। गैस की फ्लेम को आपको स्लो ही रखना है, जिससे कि जो पोहे हैं वो नीचे से ज़्यादा चिपके ना। तो इस तरह से सारे पोहे हमने डाल दिए हैं, मसाले के साथ हम बहुत ही अच्छे से मिला लेंगे। तो ये देखिए पोहे को हमने बहुत ही अच्छे से मिला लिया है। दोस्तों, मटर वाले पोहे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। मटर की कई सारी डिशेस बनती हैं दोस्तों, ठंड का सीज़न आ गया है तो हम रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तो पोहे को हमने मिला लिया है बहुत अच्छे से। आखिरी में हम इसमें ऐड कर रहे हैं धनिया पत्ती। धनिया पत्ती से टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है दोस्तों। तो धनिया पत्ती हमने इसमें ऐड कर दी है। पोहे को हम और भी अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इसी तरह से ढक कर रख देंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। गैस की फ्लेम को आप बंद कर दीजिए और पोहे को ढक कर रख दीजिए लगभग पाँच मिनट के लिए, जिससे कि पोहे अच्छे से बफा जाए। उसके बाद हम पोहे को सर्व करेंगे। तो लगभग पाँच मिनट हो गए हैं दोस्तों, पोहे हमारे बनकर रेडी हो चुके हैं। गर्मा गर्म पोहे अब आप सर्व कर सकते हैं दोस्तों। देखकर ही आपके मुंह में पानी आ रहा होगा ना। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं, जितने ज़्यादा दिखने में टेस्टी हैं उतने ज़्यादा खाने में भी टेस्टी हैं। नींबू और डाल दीजिए दोस्तों तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है नींबू डालने से। नींबू डालकर आप गर्मा गर्म पोहे सर्व कीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह की न्यू और यूनिक रेसिपीज़ हमेशा लाते रहते हैं। तो जल्दी ही हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।